इस वीडियो में हम देखते हैं कि ओल्ड आईसी को रीयूज़ करना है तो उसको क्लीनिंग कैसे करते हैं। ओल्ड आईसी के ऊपर पुराना ACF tape लगा होता है जिसको पहले क्लीन करना पड़ता है। हम देखते हैं Microscope के ऊपर कि कितना गम लगा हुआ, पुराना ACF tape लगा हुआ है। ये देखिए, ये बहुत सारा पुराना ACF tape लगा हुआ है इसके ऊपर और बहुत डस्टिंग है इसमें। ये सारा डस्टिंग जो भी काला काला दिख रहा है वो डस्टिंग है और पुराना टेप है, उसको पहले क्लीन करना पड़ेगा अच्छे से। अगर ये क्लीन प्रॉपर नहीं हुआ तो रिजल्ट नहीं आएगा। तो हम इसको अभी क्लीन करते हैं। चलो, ये पुरानी आईसी को क्लीन करने के लिए उसके ऊपर पहले ये ACF remover लगाना पड़ता है। ये G450 ACF remover है, एक तरह का केमिकल रहता है, उसको मैंने इसमें थोड़ा सा निकाला हुआ है और ये स्टिक से इस जो बॉन्डिंग एरिया है उसके ऊपर ऐसे लगाना है। ये बहुत ही एसिडिक रहता है, इसलिए चमड़ी पे ना लगे वो ध्यान रखना है। और कम से कम ग्रीन एरिया के ऊपर जाना चाहिए, जो उसका ग्रीन कोटिंग है उसके ऊपर कम से कम जाने देना है। सेम थिंग ये PCB side का जो बॉन्डिंग एरिया है उसमें भी लगा देते हैं। अब इसको थोड़ी देर के लिए रख देना पड़ता है जब तक वो प्रोसेस ना हो, यानी कि वो केमिकल जो है वो गम को पूरा रिलीज़ कर देगा। तो थोड़ी देर के लिए इसको सूखने के लिए रख देते हैं। अब इसको हम क्लीन करके देखते हैं। तो क्लीन करने के लिए ये स्पंज है, एक तरह का फॉर्म है, जो आईपी वाला उसको आईपी वाला करके आईपी से भिगो के फिर इधर ऐसे वर्टिकली उसको घिसना है। ऐसे ऐसे नहीं घिसना है वरना ट्रैक ख़राब हो जाएगा। इसको ऐसे सॉफ्टली ऐसे घिसना है, ऐसे हर एक ट्रैक के ऊपर घिसा आना चाहिए। ध्यान रखना है कि ऐसे सामने की ओर ना टकराए वरना ट्रैक ख़राब हो सकते हैं। इसको ऐसे वर्टिकली खींचना है।
ऐसे 2-3 बार ऐसे करेंगे, घिसेंगे तो फिर आईसी क्लीन हो जाएगा। ये पीसीबी साइड क्लीन कर लेते हैं। आईपी फुल आईपी से भिगो देना है आईसी को, जिससे क्लीनिंग फास्ट होगा और आईसी ख़राब होने के चांसेस कम रहेंगे। फिर इसको कपड़े से पोंछ देना है, एकदम क्लीन कर देना है। दोनों तरफ से उसको क्लीन कर देते हैं, पीछे भी क्लीन कर देना है। अब इसको हम देखते हैं माइक्रोस्कोप के ऊपर कि कितना क्लीनिंग हुआ है। क्लीन करने के बाद उसको माइक्रोस्कोप के ऊपर देख लेना है। ये देखिए अभी एकदम क्लीन दिख रहा है पूरा आईसी। ये देखिए जो भी पुराना डस्ट लगा हुआ था वो सारा निकल गया है। इसमें सारे ट्रैक भी ऑब्जर्व कर लेने हैं कि कोई भी ट्रैक ख़राब नहीं हुआ है ना। अगर कोई ट्रैक ख़राब टूट गया है तो वो आईसी नहीं चलेगा। जहाँ पे टूटी हुई लाइन है उधर ट्रैक आए, वो टूटा हुआ ट्रैक है उधर लाइन आएगी फिर स्क्रीन में। ठीक है, तो ये आईसी क्लीन हो गया है।